Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग डिस्कस करेंगे अवांटेल के बारे में, तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे अगर देखा जाए तो रिसेंटली हम लोग को फिल्टर पे एक कंपनी आई थी। रीज़न बीइंग कि यहाँ पे कंपनी के क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे काफ़ी अच्छे यहाँ पे इंक्रीमेंट्स देखने के लिए हम लोग को मिल रहे हैं। जैसे फॉर इंस्टेंस अगर देखा जाए दिसंबर 22 से अगर हम लोग दिसंबर 23 तक आएंगे तो अगर यहाँ पे देखा जाए तो डिफरेंस यहाँ पे काफ़ी बड़ा है। साथ ही साथ अगर देखा जाए तो कंपनी की मार्जिन्स भी अब यहाँ पे बढ़ते नजर आ रही है हम लोग को। और जब ऐसा होता है मतलब बंच में आप लोग एक दो क्वार्टर मतलब लेके चल सकते हो, अगर उस हिसाब से अगर आप लोग कंपेयर करोगे तो यहाँ पे आप लोग दो दो क्वार्टर के हिसाब से भी अगर देखा जाए तो इंक्रीमेंट आप लोग को लगातार मिलेगा नेट प्रॉफिट के अंदर स्पेशली। रीजन काफ़ी सिंपल है यहाँ पे, अगर देखो कंपनी की सेल्स भी बढ़ रही है, कंपनी की मार्जिन्स भी साथ ही साथ बढ़ रही हैं, तो एक क्लियर सिग्नल आप लोग ये समझ सकते हो कि कहीं ना कहीं कंपनी का बिजनेस तेजी से ग्रो कर रहा है, क्योंकि सेल्स बढ़ने के साथ साथ अगर मार्जिन बढ़ती है तो वो कंपनी की एक स्ट्रेंथ दर्शाती है। आप खुद ही एक मतलब कह सकते हो कि रियल लाइफ में अगर आप लोग सोचो कोई बिजनेस आपको अच्छा होगा तो आप लोग जनरली देखोगे तो कंपनी की प्राइस मतलब प्रोडक्ट के प्राइसेस भी बढ़ रहे होते हैं और उनकी सेल्स भी बढ़ रहे होते हैं। अब एक मीडियोकर कंपनी होती है जिसकी कह सकते हो कि सेल्स बढ़ाने के लिए वो अपना कंपनी का जो प्रोडक्ट होता है उसका दाम वो सस्ता करते जाते हैं। बहुत सारे आपको ऐसे इंस्टेंसेस मिल जाएंगे जहाँ पे कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री के अंदर कोई कंपनी आप लोग देखोगे कि अपना सेल्स तो उनका बढ़ता जा रहा है, लेकिन उसके अगेंस्ट में कंपनी की मार्जिन कम होती जा रही है, क्योंकि वो सेल्स बढ़ाने के लिए मार्केट के अंदर अपने प्रोडक्ट का दाम कम कर रहे हैं। तो ये एक होता है कह सकते हो मीडियोकर कंपनी का साइन, और जो बेकार कंपनी होती है उसके अंदर सारी ही चीज़ें कम हो रही होती हैं तो उसको तो हटा ही दो। लेकिन इस कैटेगरी में कंपनी आपको कम ही मिलेंगी जब सेल्स और मार्जिन दोनों बढ़ रही होती है। यहाँ पे अगर कंपनी का बिजनेस देखोगे तो बेसिकली यहाँ पे वायरलेस कम्युनिकेशन का यहाँ पे कंपनी काम करती है। तो यहाँ पे एरोस्पेस सेक्टर के अंदर, डिफेंस सेक्टर के अंदर और साथ ही साथ अगर देखा जाए तो एक तरह से सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन के अंदर भी यहाँ पे इनका थोड़ा बहुत काम होता है। तो एक तरह से अगर देखा जाए डिफेंस एरोस्पेस काफ़ी एक तरह से कह सकते हो तेज़ी से इंडिया के अंदर स्पेशली ग्रो करने वाला सेक्टर है। तो ऑब्वियसली यहाँ पे ये सारी कंपनीज भी इन टाइम आपको अच्छा परफॉर्म करते नजर आ जाएंगी। अब यहाँ पे कंपनी की स्टॉक की वैल्यूएशन की बात की जाए तो यहाँ पे 59 के आसपास की है, बट क्योंकि कंपनी की प्रॉफिट ग्रोथ यहाँ पे 99% की ऑलरेडी देखने के लिए मिल रही है, तो उसके चलते हम लोग ये कह सकते हैं कि वैल्यूएशन यहाँ पे हम लोग को ठीक ठाक नजर आ रही है, बहुत ज़्यादा महंगी नहीं है। आरओसी और आरओई वाइज देखा जाए तो कंपनी के फिर से यहाँ पे दोनों ही नंबर्स अच्छे हैं। तो एक तरह से अगर देखा जाए तो कंपनी की एफिशिएंसी भी यहाँ पे काफ़ी नज़र आएगी और एफिशिएंटली ग्रोथ करने वाली कंपनीज आपको ओवर टाइम काफ़ी अच्छा रिटर्न प्रोवाइड करती हैं। ट्रेलिंग 12 मंथ में भी अगर देखा जाए तो यहाँ पे मार्च 2023 का रिजल्ट ऑलरेडी बीट कर चुकी है और 235 का यहाँ पे अगर देखो तो सेल्स यहाँ पे आ चुका है कंपनी का। अब यहाँ पे 100% ग्रोथ मिल जाए मार्च 2024 तक के अंदर तो सरप्राइज होने वाली बात नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पे कंपनी की मतलब समझ लो सिर्फ ऑलमोस्ट 65 सीआर का और यहाँ पे सेल्स बुक करना है मार्च 2024 या क्वार्टर फोर के अंदर, और 300 करोड़ के आसपास की यहाँ पे सेल्स हो जाएगी। और यहाँ पे फिर ऑलमोस्ट आपको सेल्स के अंदर या टॉप लाइन के अंदर 100% की इंक्रीमेंट मिल सकती है और उससे ज़्यादा ग्रोथ यहाँ पे भी मिल सकती है, क्योंकि मार्जिन भी अगर देखा जाए तो डेफिनेटली यहाँ पे लास्ट दो क्वार्टर में ज़्यादा आई है, नेक्स्ट क्वार्टर भी ज़्यादा आती है तो फिर से हम लोग को यहाँ पे 100% के ऊपर भी ग्रोथ देखने के लिए मिल सकती है बॉटम लाइन या नेट प्रॉफिट के अंदर। तो काफ़ी अच्छी यहाँ पे स्टोरी अभी फिलहाल चल रही है। शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के अंदर प्रमोटर्स की होल्डिंग 40% के आसपास है, चेंजेस नहीं है। एफआईएस के अंदर भी चेंजेस नहीं है। पब्लिक होल्डिंग अगर देखी जाए तो 59 के आसपास है। कोई बहुत बड़ी कंपनी नहीं है, 3000 करोड़ की यहाँ पे कंपनी है। अब चार्ट्स की अगर देखा जाए तो चार्ट्स पे भी हम लोग को यहाँ पे अच्छी चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी। अब यहाँ पे अगर देखा जाए तो कंपनी अच्छा यहाँ पे ट्रेंड फॉलो कर रही है। साथ ही साथ अगर देखा जाए तो इधर बीच स्प्लिट भी हुई है कई बार, और उसके अलावा अगर यहाँ पे अगर देखोगे तो इन वाले लेवल्स के आसपास breakout जोन के आसपास कंपनी ऑलरेडी पहुँच चुकी है। और उसके बाद अगर देखोगे तो यहाँ पे कंपनी के अंदर वॉल्यूम भी आ रही है। रिसेंट अभी दो अप ट्रेडिंग डेज के अंदर देखा जाए तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी वॉल्यूम आई है। तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं सिग्नल हम लोग को मिल रहा है कि फर्दर यहाँ पे कंपनी और ऊपर जा सकती है, breakout हम लोग को देखने के लिए मिल सकता है। स्विंग ट्रेडिंग पर्पज के लिए अगर देखा जाए तो यहाँ पे 25% के आसपास का टारगेट आप लोग ले सकते हो। बाकी अगर जिनको इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए चाहिए वो इस अपॉर्चुनिटी का इस्तेमाल करके यहाँ पे कंपनी को ऐड कर सकते हैं, और जो मतलब पहले से बाय करके रखा है वो भी इस अपॉर्चुनिटी का यूज़ करके कंपनी को फर्दर ऐड कर सकते हैं अभी के लिए अगर देखा जाए तो। थोड़ा सा ये है कि रैली आप लोगों को काफ़ी लंबी यहाँ पे मिल चुकी है ऑलरेडी, तो थोड़ा सा आ, मतलब टारगेट अब मतलब कह सकते हो कि लिमिटेड ही रहेगा हम लोगों के पास, बहुत ज़्यादा बड़े टारगेट नहीं मिलेंगे। 1068% यहाँ पे रैली कर चुकी है, लेकिन अभी के लिए फिलहाल अगर देखा जाए तो हम लोग के लिए सेफ साइड पे यहाँ पे कंपनी नजर आ रही है। किसी भी तरह का नेगेटिव प्राइस एक्शन आता है, बड़ी वॉलेटिलिटी बढ़ती है तो वहाँ पे फिर हम लोग एग्जिट कर जाएंगे, लेकिन वो आप लोग को बता देंगे। अभी के लिए देखा जाए यहाँ पे पॉजिटिव सिग्नल ही हम लोग को मिल रहा है। फिलहाल अभी इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाले नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेव रखना। Okay bye.